नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Panwar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप ही के अपने चैनल पर। तो जी हां दोस्तों, अगर आप भी first grade, second grade, third grade या कोई भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान से बिलोंग कर रहे हैं, तो आपके लिए एक ज़रूरी सूचना है। टाइम निकाल के इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो बनने वाली है। अगर आप भी दोस्तों यहाँ पर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो देख लीजिएगा, बाद में आपको पछताना नहीं पड़ेगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं बताऊंगा कि अगर भी आप फर्स्ट Grade, 2nd Grade या 3rd Grade की तैयारी कर रहे हैं तो आने वाले जो भी आपने एग्जाम फॉर्म भरे हैं या कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि सीईटी का फॉर्म भरा है और अगर आपने वो एग्जाम नहीं दिया तो आपको जो है आने वाली भर्ती जो आप तैयारी कर रहे हैं वर्तमान समय में first Grade, 2nd Grade, 3rd Grade या पीटीआई जो भी, उसमें आपको यहाँ पर परेशानी हो सकती है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना को टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लीजिए पूरी ऑथेंटिक अपडेट्स। तो जैसे कि दोस्तों मैं आपको स्क्रीन पर बता देता हूँ एक अपडेट्स के बारे में। आज ही की दोस्तों न्यूज़पेपर में एक अपडेट्स लगाई गई थी और ये अपडेट दोस्तों राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से हमें मिली है। बड़े एक्शन की तैयारी में है आर आर जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड। आवेदन करने के बाद भी परीक्षा जो है परीक्षाओं में गैर हाजिर रहे तो डीबार होंगे अभ्यर्थी। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं फिर से बता देता हूँ, अगर आपने सीईटी या अन्य कोई भी जो परीक्षा है उसमें अगर आवेदन किया है, अगर आप इसमें गैर हाजिर रहे तो आप सीधा जो है डी बार हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सीधा डी बार हो सकते हैं। यहाँ पर पूरी जानकारी मैं आपको बता देता हूँ। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड यानी कि आरएसएसबी प्रतियोगी परीक्षाओं में गैर हाजिरी रहने वाले अभ्यर्थियों पर बड़ी कार्रवाई करने जा रही है और साथ ही यहाँ पर आवेदन करने के बाद भी परीक्षा देने नहीं आने वाले अभ्यर्थियों पर बोर्ड की नजर रहेगी। लगातार तीन भर्ती परीक्षाओं में आवेदन करने के बाद भी गैर, गैर हाजिर रहने वाले यानी कि अनुपस्थित रहने वाले अभ्यर्थियों को डीबार किया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि वर्तमान समय में अगर बात की जाए तो आने वाले टाइम में एक दो महीने में अगर जो R S M S S B जो विभाग है उसकी तरफ से जो है सीटी की परीक्षा आयोजित करवाई जाएंगी। और इसमें दोस्तों अगर आप डी जो है अनुपस्थित रहते हो तो आने वाले भर्तियों में आपको डीबार किया जा सकता है। और बात करते हैं दोस्तों आरपीएससी की, तो यहाँ पर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से ये एक्शन लिया जा रहा है। तो आने वाले टाइम में भी दोस्तों आरपीएससी की तरफ से भी इस तरह का कोई कदम जो है उठाया जाएगा विभाग की तरफ से। यहाँ पर आगे बताया गया किसी भी भर्ती एजेंसी की ओर से ये पहली ऐसी कार्रवाई होगी और एक भर्ती परीक्षा कराने में बोर्ड के करोड़ों रुपए खर्च होंगे और इसमें पेपर तैयार करने से लेकर छपवाने, केंद्रों पर पहुंचाने और परीक्षा में लगाए जो है पर्यवेक्षकों के भुगतान आदि भी शामिल रहते हैं। इनको देख के देखते हुए जो है विभाग की तरफ से बड़ा फैसला लिया गया है। पिछली परीक्षाओं में इतने गैर हाजिर रहे अभ्यर्थियों की यहाँ पर छोटी सी अपडेट्स मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आंकड़े बताए गए हैं। सात सितंबर को महिला पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा में तीन हजार छह सौ अड़तीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था और इसमें फिफ्टी परसेंट जो है अनुपस्थित रहे हैं।
वहीं अगर बात करें तीस अगस्त को छात्रावास अधीक्षक भर्ती परीक्षा में दो हज़ार दो सौ बानवे अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे, लेकिन साठ पॉइंट छः छः चार फ़ीसदी अभ्यर्थी जो हैं हाजिर रहे हैं। लगभग बात करें तो चालीस फ़ीसदी अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे हैं। वहीं 25 अगस्त को एएसओ प्रतियोगी परीक्षा में जयपुर शहर के केंद्रों पर सत्रह पॉइंट छियालीस फ़ीसदी जो है अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी है। इसमें भी यहाँ पर गैर हाजिरों की जो आंकड़ा है वो बहुत अधिक है। तो यहाँ पर आपके लिए बहुत ही ज़रूरी अपडेट्स थी, ज़रूरी जानकारी थी जो मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दी है। आप भी अगर फ़र्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड या थर्ड ग्रेड या जो भी पीटीआई लाइब्रेरियन की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपने सीईटी का फॉर्म भरा है और आप अगर एग्जाम देने नहीं गए तो आने वाले टाइम में जो भी आप वर्तमान में तैयारी कर रहे हैं उसमें आपके अड़चन आ सकती हैं। आगे जैसे ही कोई इसी तरह की एजुकेशन अपडेट्स होगी तो आपको चैनल पर प्रोवाइड करवा ली जाएंगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.